Hello students and parents, welcome to our channel. मेरा नाम है तेजप्रीत और आज की video में हम बात करने वाले हैं बच्चों JEE Mains की जो Eligibility में अपडेट किया है। तो सभी बच्चों जिन्होंने अभी तक चैनल को लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है या अपने फ्रेंड से शेयर नहीं कर रहे हैं, please start doing it doing it so that आपके कोई भी अपडेट्स मिस ना हो। अब काउंसलिंग का प्रोसेस और फॉर्म्स का प्रोसेस आगे बेटर ही होता जाना है, तो आप लोग प्लीज़ शेयर कर लीजिए, अपने पेरेंट्स को भी बोलिए कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फॉलो करते रहें ताकि उनके भी कोई अपडेट्स मिस ना हो, राइट। अब हम बात करने वाले हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था, JEE Mains ने Eligibility कंडीशंस को रिवाइज कर दिया है। तो क्या रिवीजन है, क्या हुआ है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट नोटिस है रिव्यूइंग the Eligibility conditions का, मैंने आप लोगों के लिए पहले ही ओपन करके रखा है। तो ये टेंथ जनवरी का बच्चों नोटिस है, students and parents, tenth जनवरी का नोटिस है। क्या बात हुई है इसमें कि सब पहले क्या बात हुई थी, जो प्रोस्पेक्टस आया था उसमें लिखा हुआ था कि 75% मार्क्स आपको class 12th में चाहिए, class 12th या qualifying examination में। अब इसको चेंज करके क्या किया गया है, इसको चेंज करके ऐसा कर दिया गया है कि या तो रिवाइज्ड क्या हुआ, या तो आप अपने अपने रिस्पेक्टिव board में top 20 percentile में हो या आपके 75% मार्क्स हो। तो ऐसे सभी boards, ऐसे सभी boards जिनमें मार्किंग स्ट्रिक्ट चलती है, जैसे पंजाब board में मार्क्स कम आते हैं और उनकी जो percentile है top 20 percentile वो 75 से कम होती है, उन बच्चों को इससे फायदा होगा। जो सीबीएसई board के बच्चे हैं, आईसीएसई board के बच्चे हैं, जिनकी top 20 percentile ऊपर होती है, जैसे सीबीएसई की अराउंड 84-85% होती है, उनके लिए कोई फर्क नहीं पड़ा है। एक चीज़ और है जो मेरे पास बच्चों ने क्वेश्चन पूछा था, मैं दोबारा से उसको भी एक इस video में डिस्कस करना चाहता हूँ आपसे कि कुछ बच्चे ऐसे हैं जो ड्रॉपर्स हैं, जो दोबारा पेपर दे रहे हैं, जिन्होंने पिछले साल पेपर दिया था और पिछले साल because of Covid situation एक रिलैक्सेशन दी गई थी 75 percentile, 75 परसेंटेज या top 20 percentile से, इस बार वो हटा दी गई है। तो ऐसे बच्चे जो है eligible नहीं है। किस चीज़ के लिए eligible नहीं है? अब आप ऐसा मतलब नहीं है कि आप JEE Mains के लिए eligible नहीं है, आप JEE Mains के लिए तो eligible है, लेकिन NITs, IIITs और GFTIs में admission के लिए आप eligible नहीं है। ये देखो यहाँ पे मेंशन्ड है, मैं आपके लिए दोबारा से यहाँ पे मार्क कर देता हूँ, आपके लिए इजी हो जाएगा। NITs, IIITs और CFTIs, इनमें admission के लिए eligible नहीं है। JEE Mains का पेपर देने के लिए आप eligible हैं, है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चे पूछते हैं कि सर फिर फायदा क्या है ना। तो फायदा ये है बच्चों कि कई अच्छे कॉलेजेस ऐसे हैं जिनका 75% का क्राइटेरिया नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप JEE Mains के बेसिस पे बात करें तो जो दिल्ली के कॉलेजेस हैं, दिल्ली के टॉप कॉलेजेस DTU, NSUT, उनके अंदर आपको 75% मार्क्स नहीं चाहिए, वहाँ पे रिलैक्स्ड है।
सिमिलरली जैक चंडीगढ़ के कुछ कॉलेजेस हैं। सिमिलरली कुछ प्रीमियम प्राइवेट कॉलेजेस हैं जहाँ पे कि आपको बोर्ड में 75 परसेंट मार्क्स नहीं चाहिए, है ना? सिमिलरली एक काफ़ी पॉपुलर एग्ज़ाम है कॉमेड के का, है ना? कर्नाटका का, वहाँ पे भी आपको 75 परसेंट मार्क्स नहीं चाहिए। तो अगर कोई ऐसा बच्चा है जिसके मार्क्स 75 से कम है तो वो बच्चा भी अच्छी सीट ले सकता है, लेकिन वो बच्चा अब NITs, IIITs, CFTIs वहाँ पे eligible नहीं हो पाएगा अगर उसके 75 परसेंट से कम मार्क्स हैं और अगर उस बच्चे का अपने रिस्पेक्टिव बोर्ड में top 20 percentile में स्कोर नहीं आता, विच एवर इज लोअर, दोनों में से जो कम होगा वो बच्चे अलाउ कर दिए जाएंगे। तो ये एक अपडेट था जो कल JEE की वेबसाइट पे आया है, मुझे था कि आप लोगों से शेयर कर देता हूँ। और आप लोगों को बच्चों पता है कि अब बहुत लिमिटेड टाइम रह गया, less than two weeks to go, है ना। आ, आज ट्वेल्थ हो गई है, फोर्टीन ट्वेंटी फोर्थ से पेपर शुरू है, ट्वेल्व डेज रह गए हैं। तो सभी बच्चों को मैं यही एडवाइस करना चाहता हूँ कि जैसे ही आपके एडमिट कार्ड्स आ जाते हैं, आपके स्लॉट्स आ जाते हैं, आप अपनी बॉडी क्लॉक को सेट करना शुरू कर दीजिए। जो बच्चे अर्ली मॉर्निंग या लेट नाइट पढ़ते हैं वो अब ड्यूरिंग द डे टाइम अपने टेस्ट देने शुरू कर दीजिए। जैसे नाइन टू ट्वेल्व या टू टू फाइव का स्लॉट होता है JEE का, उन स्लॉट्स में पेपर दीजिए। और अब अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स पे फोकस करिए, अपने वीक पॉइंट्स पे फोकस ना करिए। जो आपके स्ट्रॉन्ग चैप्टर्स हैं उन पे फोकस करो, उसको कंपाइल करो, बिकॉज आपकी स्ट्रेंथ सब काम आने वाली है। वीकनेसेस पे अगर पिछले डेढ़ साल में काम नहीं हुआ है तो ये वाले दस दिन उन पे फोकस करने के लिए नहीं है, right. I wish you all the best. I hope कि सभी बच्चे फर्स्ट अटेम्प्ट में ही अच्छा परफॉर्म करके आए और सब बच्चों ने अपने फॉर्म फिल कर दिए, बिकॉज आज लास्ट डेट है। मैंने थोड़ी देर पहले एक video शेयर किया था आज की twelfth is the last date. तो अगर किसी बच्चे ने फॉर्म नहीं फिल किया है प्लीज़ कर लीजिए, और ऐसा मत सोचना कि तैयारी नहीं है तो फर्स्ट अटेम्प्ट नहीं देना, फर्स्ट अटेम्प्ट भी दीजिए, प्रैक्टिस हो जाएगी, right. Thank you so much students and parents. I will see you in the next video. Bye.